दोस्तों, मेरे सामने जो आप ये देख रहे हैं, इसे इंग्लिश में ginger और हिंदी में अदरक कहते हैं। आज मैं आपको अदरक के फ़ायदे नुकसान के बारे में बताऊंगी, साथ ही अंत में एक सवाल लूंगी। Ginger यानी अदरक के ड्राई पाउडर को सोंठ भी बोला जाता है। हिंदी में इसे अदरक और इंग्लिश में ginger कहते हैं। मेडिकल भाषा में ginger का नाम Zingiber officinale है। 100 ग्राम ginger में 80 ग्राम कैलोरी, 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 2 gram dietary fibre, 0.8 gram fat और 1.8 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। आपने देखा कि इसमें फैट बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, 0.8 मतलब नेग्लिजिबल। ये पूरे विश्व में खाया जाता है। आज मैं आपको इसके फ़ायदे के बारे में बताने जा रही हूँ। उससे पहले मेरा नाम डॉक्टर अमृता नीलम शुक्ला है। मैंने मेडिकल क्षेत्र की सर्वश्रेष्ठ डिग्री एमबीबीएस, जिसे bachelor of medicine and bachelor of surgery कहा जाता है, साथ ही साथ मैंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से सीएचएम की डिग्री भी हासिल कर रखी है। प्रेजेंट सिनेरियो में मैं मेडिकल डॉक्टर और चिकित्सा अधिकारी हूँ। चलिए दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचाई जा सके। Ginger खाने के क्या फ़ायदे हैं? Ginger का जो तेल है उसमें कंपाउंड पाया जाता है जिंगीवोल। नेचुरल ऑयल निकलता है उससे, जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, सूजन वगैरह कम करता है, इन्फेक्शन कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है ginger. जहाँ पे नोजिया वोमिटिंग होती है, उल्टी होती है, वहाँ पे ginger का काढ़ा पिलाते हैं जिससे फ़ायदा होता है। बहुत सारी जगह पे आपने देखा होगा लोग ginger का अचार खाते हैं, अदरक का अचार बना के खाते हैं। मेरे घर में मेरी मम्मी भी बनाती हैं अदरक का अचार। मैं मूल रूप से उत्तर प्रदेश की निवासी हूँ, तो आप जहाँ समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश वासी अचार बना के बहुत स्वाद से खाते हैं। मॉर्निंग सिकनेस में इसका फ़ायदा है, वेट लॉस, क्योंकि इसमें कैलोरी बर्न करता है, तो सुबह के समय अगर आप गर्म पानी अदरक मिला के पिएं तो वेट लॉस में बहुत फ़ायदा मिलता है। शुगर बहुत कम है इसमें, तो डायबिटीज़ मेलाइटस के रोगियों के लिए बहुत फ़ायदा है। मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ ताकि आप पूरे वीडियो के दौरान ये समझ सकें कि बात अदरक के बारे में चल रही है। क्रॉनिक डाइजेशन में फ़ायदा होता है, कोलेस्ट्रॉल कम करता है तो फ़ायदा होता है।
लेडीज़, लड़कियां जिनका पीरियड पेन होता है, जिसे मेडिकल भाषा में डिस्मेनोरिया कहते हैं, उसमें काफ़ी फ़ायदा देता है अदरक का पानी। पिलाते हैं हम, अदरक पिलाते हैं दोस्तों। अर्थराइटिस में बहुत फ़ायदा होता है। ginger का लेप लगाते हैं, एनाल्जेसिक्स भी माना जाता है ये, और ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को भी रिड्यूस करता है। कैसे खाएं? सब्जी में डालो, छौंक के खा सकते हैं, अचार नींबू के साथ खा सकते हैं, अदरक वाली चाय बना के पी सकते हैं। आजकल तो अदरक वाली कोल्ड ड्रिंक भी आने लगी है। गुड़ और अदरक का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। ginger हो गया, गार्लिक हो गया, हनी हो गया, इसका कॉम्बिनेशन खांसी जुकाम में काम आता है। सुबह सुबह गर्म पानी के साथ मिलाकर पियेंगे तो वेट लॉस होता है। स्मूथी में भी ले सकते हैं अदरक को। कुल मिलाकर के एक लिमिटेड मात्रा में अगर डेली अदरक खाते हैं तो हमें फ़ायदा होता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फॉरवर्ड करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ देती हूँ मैं इस चैनल के माध्यम से। मैंने अपनी ईमेल आईडी भी लिंक में शेयर कर रखी है, एक बार बोल देती हूँ। मेरी ईमेल आईडी है Shukla Neelam five three one at the rate Gmail dot com. आपके कोई भी क्वेश्चंस हो, ऑनलाइन कंसल्टेशन कराना चाहते हैं, इलाज कराना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, आप मुझे मेल कर सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगी। चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं। बलरामपुर से मानसी जी का सवाल है, क्या Mansi ji high blood pressure की मरीज हैं, जिसे मेडिकल भाषा में हाइपरटेंसिव पेशेंट कहा जाता है? इन्होंने पूछा है, क्या मैं अदरक का सेवन कर सकती हूँ? मानसी जी, अदरक ब्लड प्रेशर को घटाता है, आपके लिए फ़ायदेमंद है, आप अदरक का इस्तेमाल कर सकती हैं। दूसरा सवाल राघव जी का है बहराइच से। इन्होंने पूछा है, क्या दूध के साथ अदरक लेना ठीक रहेगा? ये दूध के साथ अदरक पीने के काफ़ी शौकीन हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, तो मैं कहूँगी थोड़ा सा लेकर के पिएं। ज़्यादा अगर अदरक के साथ अदरक और दूध का सेवन एक साथ करेंगे तो जलन की समस्या हो सकती है। लिमिटेड मात्रा में ही पिएं, किसी भी चीज़ की अति ना करें, तो आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। इसी के साथ मैं अपनी बात ख़त्म करना चाहती हूँ। स्वस्थ रहें, अच्छी सार्थक सोच रखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में फिर मिलूंगी मैं एक नई जानकारी के साथ। बेल आइकॉन बगल में प्रेस रखें ताकि जब भी मैं नया वीडियो बनाऊं आप उसे सबसे पहले देख पाएँ। नमस्ते, टाटा, बाय बाय।